नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel Vaishnav palmistry में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे mindline के बारे में, जिसे हम लोग मस्तिष्क रेखा, बुद्धि रेखा भी बोलते हैं। जीवन और मस्तिष्क रेखा का आपस में गहरा संबंध होता है, क्योंकि बिना मस्तिष्क अर्थात बुद्धि के मनुष्य का जीवन व्यर्थ है। जीवन में मनुष्य जो भी कार्य करता है, जो भी निर्णय लेता है, वो बुद्धि से ही जुड़े होते हैं। जिस मनुष्य की बुद्धि संतुलित नहीं होती है, उसे मंद बुद्धि या पागल कह दिया जाता है। इसलिए जब हस्तरेखा का अध्ययन किया जाता है तो उसमें मस्तिष्क रेखा का अध्ययन खासतौर पर किया जाता है। इसके बिना हस्तरेखा रेखा का फल निरर्थक है। आइए जानते हैं क्या कहती है आपकी मस्तिष्क रेखा, या कैसी रेखा शुभ होती है और किस प्रकार की रेखा बुरे संकेत देती है। जीवन रेखा के उद्गम स्थान से निकलकर या जीवन रेखा को ही काटती हुई दूसरे छोर पर जाती है। जीवन रेखा के उद्गम स्थान से निकलकर ये जीवन रेखा को ही काटती हुई दूसरे छोर पर जाती है। ये जीवन रेखा है दोस्तों, और ये है मस्तिष्क रेखा। बहुत केसेस में ऐसा भी देखा गया है कि मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा से कुछ दूरी पे निकलती है। ये अच्छा संकेत नहीं है। मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा के बराबर चलती हुई काफ़ी आगे जाकर अपना रास्ता बदल लेती है। मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा के बराबर चलती हुई आगे जाके अपना रास्ता बदल लेती है, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा। मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा के उद्गम स्थान के पास से निकलकर हथेली के मध्य में समाप्त हो जाती है। कुछ रेखाएं ऐसी होती हैं, मस्तिष्क रेखाएं, जो जीवन रेखा के समांतर चलती हुई मध्य में ही समाप्त हो जाती हैं। ये मस्तिष्क रेखा के प्रकार हैं। जीवन रेखा के पास से चलकर हथेली के दो भागों में बढ़ती हुई दूसरे छोर पर पहुंच जाती है मस्तिष्क रेखा। कुछ मस्तिष्क रेखाएं ऐसी होती हैं जो दो भागों में होती हैं, एक भाग इस तरह से और एक इसकी इसका भाग इस तरह से। मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा के आस आपस में मिलती हुई चलती हैं। कुछ केसेस में ऐसा देखा गया है कि मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा दोनों आपस में मिलती हुई चलती हैं।
जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये हृदय रेखा है, ये मस्तिष्क रेखा है। तो कुछ केसेस में देखा गया है कि दोनों आपस में मिलती हुई चलती हैं। अगर मस्तिष्क रेखा से कोई पतली रेखा गुरु पर्वत की ओर जा रही हो तो वह व्यक्ति व्यक्ति योजनाबद्ध तरीके से कार्य करने वाला और बुद्धिमान होता है। ये मस्तिष्क रेखा है। अगर इससे कोई ब्रांच, कोई भी ब्रांच अगर गुरु पर्वत की तरफ जा रहा हो तो ऐसा आदमी बहुत ही बुद्धिमान माना जाता है। मस्तिष्क रेखा से कोई शाखा निकलकर गुरु पर्वत के अंत तक पहुंच जाए तो वो वह व्यक्ति श्रेष्ठ साहित्यकार या कलाकार होता है, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा। यदि मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा से लिपटी हुई आगे बढ़ी तो ऐसा व्यक्ति क्रोध में आकर पत्नी या प्रेमिका की हत्या कर देता है। अगर ये हृदय रेखा से सटी हुई आगे बढ़ी तो ऐसा व्यक्ति बहुत क्रोधी होता है। मस्तिष्क रेखा जहाँ समाप्त होती है वहाँ क्रॉस का चिन्ह हो तो व्यक्ति वृद्धावस्था में पागल हो जाता है। जैसे मस्तिष्क रेखा यहाँ समाप्त हो रही है, अगर यहाँ पे क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसा व्यक्ति वृद्धावस्था में पागल हो जाता है, उसका दिमागी संतुलन खो जाता है। तो दोस्तों ये मध्य ये मस्तिष्क रेखा के कुछ प्रकार थे और और भी बहुत सारे प्रकार होते हैं मस्तिष्क रेखा के। तो आपको अगर मस्तिष्क रेखा से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा whatsapp number मिल जाएगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। और कोई भी लाइंस के बारे में या कोई भी माउंट के बारे में आपको कुछ जानकारी चाहिए तो आप मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। मैं या फिर आप मेरे चैनल पे कमेंट भी कर सकते हैं। और अभी तक के लिए फ़िलहाल इतना ही। फिर आगे देखते हैं आगे आप लोगों के लिए किस विषय पे वीडियो बनाते हैं। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।